नमस्कार दोस्तों मजाब मेकैनिक यूटूब चैनल में स्वागत करते हैं दोस्तों आज हम बताएंगे कि पिक अपको अपक्राइंगे क्यूंकि दोस्तों बहुत सारे भाहिल लोग होता है तो दोस्तों अक्सर क्या होता है कि पिकप कोयल जब खराब होता है दोस्तों तो उसमें बाइक चलते चलते बंद होती है फिर हीट होती बंद होती फिर ठंडी होती फिर चलती है फिर दोस्तों इस तरीके से करती है तो इस तरीके जब भी होता तभी पिकप कोयल जैसे इस समय ले रहा न यह चुम्मक बिल्कुल खतम हो जाता है तो जब दोस्तो चुम्मक खतम हो जाएगा तो गाड़ी के जोर से किक लगाएंग तभी श्टार्ट होगी नहीं तो नहीं श्टार्ट होगी और करन्ड जैसे लंबा लंबा दोस्तो देखिए जब इतना लिन भिक और ने दोस्तों कभी कभी क्या होता है पीछ चाइड बूल जाती है तो यह तीसरी बात है कि आ만 समस्कति फिखक कर लेते हैं कि यह भी खराब हो गए तो पिर कभी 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 क्या होता जैसे यह यह दंड़ि लगे होती है यह इस तरीके से यह भी निकल जाती है ठीक तो दोस्तों यह चोती बात है कि इस तरीके से भी चेक कर लेते हैं कि यह भी खराब है तो यानि इस तरीके से हम लोग तो पिकप कोईल को समझ करके और चेंज कर देते हैं ठीक जादा तर दोस्तों इसी तरीके से हमने अभी तक काम किया है और इसी तरीके से हमने गेस किया है कि इसी तरीके से यानि पिकप कोईल खराब होता है तो चेंज करते हैं फिर दोस्तों कभी-कभी क्या होता है मल्टी मी तो जो दो तार से स्टार्ट होती है वो बारा बोल्ट होती यानि जैसे पलसर है और यानि एक सीड है और डिस्कवर है जिन बाइक में दो तार से यानि सेल्फ स्टार्ट ज्यादातर होती है और विदाउट सेल्फ होती है लेकिन उसका आन आप जो सुच होता है वो दो तार स तो वह 12 volt होती है और जो 12 volt नहीं होते है उसमें लाक में 4 तार होते है जैसे forest champion caliver boxer boxer 80 CT यानि इस तरीके से जो गाली होती ठीक तो उसमें यानि होती है करें तो 110 उसकी रेंज सबसक्राइब कोई की रेंज कम होती है अब दोस्तों जब भी हमको चेक करना दोस्तों तो यहां टृक है आप दोस्तों लेकissimo करते हैं देकेज्च मेरे सामने देखें एक गाड़ी है यह है अधी दिश्कवर का है 50% दिश्कवर 100 दिश्कवर 100 सीुथ और वायार कंपनी यह हम इसको चेक करते है और हमने इसको आनि चाहते हैं कि इसको हम फोट बritis求 करना और वा अलेक्ष से निकाल लेते अब दोस्तों देखिए इसका जो आ रहा है यहां से हम हिला रहे थे तो दोस्तों देखिए जो इसका आ रहा वो रहें जा रहा है तो यानि 200 के ऊपर आएगा इसी के आसपास रहेगा ठीक है और दोस्तों अगर यह 211 अगर इसका आ रहा हो इसी तरीके इस गाड़ी अगर हमारे पास दूसरी कोई है तो अगर हमको चेक कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों हर एक बाड़ी बाइक का यह जो रेंज होती पिक आप को सब्सक्राइब की अलग अलग होती ठीक अब दोस्तों देखें यह यह हो गए 12 बोल्ट की क्योंकि दो तार दो जिसमें लाग में दो तार अब यह जिसमें चार तार होते हैं उसका देखें दोस्तों आठ साथ नंबर के स्क्रू होल होते हैं उसके चोटे-चोटे होल है उस तो इसकी याणी range कम रहती है ठीक? अब फिर देखो, जोस्तो यह एक pulser का है और यह भी वैरा company का है और यह pulser का जो बता रहा है वो देखें कितना बता था? ठीक है? देखें यह भी 209 बता रहा है ठीक? तो इसी तरीकस याणी जो 12V होती है उनकी range ज्यादा होती है पर दो हम इसको जैसे यह है तो यह खराब है तो इसको हमने यह चेक करते हैं तो यह कुछ भी नहीं बता रहा है यह देखें यह इस तरीके से कुछ भी नहीं बता रहा है इस तरीके से तो यह इस तरीके से कभी-कभी चेक करने ना चाहिए ठीक और फिर दोस्तों देखें यह एक लाशा देखें दिखें इसका जो बता रहा वो 221 पॉइंट बता रहा ठीक है दोस्तों तो हम बताया कि किसी किसी का रेंज ज्यादा होता है किसी किसी का कम होता है तो हम 100% नहीं बता सकते कि दोस्तों कि इतनी रेंज होना चाहिए पर दोस्तों जैसे हमारे पास अगर यह अगर 221 पॉइंट आ रहा हो किसी में 280 चला जाएगा तो खराब है और यह 120 चला जाएगा तब भी खराब है क्योंकि अगर 221 बता रहा तो इसके 10-20 पॉइंट आगे पीछे तो चल सकता पर दोस्तों अगर बहुत ज्यादा आगे पीछे जा रहा तो समझे खराब है ठीक अब यह दोस्तों 221 पॉइंट बता रहा हो इसकी स्टार्टिंग दिखाते है किस तरीके से यानि यह बाइक स्टार्टिंग कैसी है ठीक अब हम एक में जरा हम इसकी थोड़ा सा पहले समने न देंगे दोस्तों इस तरीके से दोस्तो इस तरीके से यानि इन सब लीक्व आई की आइस जो रसा करिके ने आप तक पहले पहुँचे नमस्कार दोस्तों